नमस्कार आप देख रहे हैं जन की बात और मैं आपके साथ हूँ विजय चौरसया आज देखेंगे हम छेत्र की छोटी बड़ी सभी खबरों को लेकिन पहले देखते हैं हम आज की हेड्लाइन्स जमुआ विटियो ने सनिवार को जमुआ के नवडिहा में कहा कि जदी कोई वेक्सिन नहीं लेता है तो वो सरकार से मिलने वाली सुविधाओं को भी खो देगा उसे सरकार से मिलने वाले राशन, पेंसन, आवास, इत्यादी बहुसतारी सुविधाओं से वनसित होना पड़ेगा इसलिए सभी से निवेदन है कि वो टीका ले और खुद को वो सरकार को सहयोग करे कहा कि जदी आपको संसार में ठीके रहना है तो आपको ठीका लेना ही होगा ठीका लेकर अपने जीवन को सुरच्छित रखें जमुवा विडियो ने माइक लेकर लोगों को समझाया और ठीका लेने का सभी को निर्देश भी दिया कोई दिक्कत नहीं हो खोई दिक्कत एंदम आज बंद करके लीजी आप लोग किक है वह भूँँझ रहा है कर दीकत आपको कीशी भी परकार का बीमारी ओ डायबिटीज ऑना में और पूझायद के गादी खूर्द ग्राम में जितने भी महलाएं या पुरूस जिनका आयू 18 वरस से उपर हो गिया है वह सभी से निवेदन हैं ग्रामिनों से कि आप लोग बढ़ चाड़कर वेक्सिनेशन का पहला डोज पर्थम डोज जरूर लिजिए और जो पहला डोज ले चुके हैं जिनका समय पूरा हो गया इती फोर डेज हो चुका है वह भी अपना सकेंड डोज लिजिए लेकिन प्रात्मिक्ता वैसे परिवार वैसे ग्राव वैसे घर जहां पे पर्थम डोज नहीं लिए हैं परिवार छुट गए हैं सबसे आगरा होगा कि आप लोग बढ़ चड़कर आज अधिक से अधिक कम से कम अपना भैक्सिनेशन लिजिए और आने वाला समय में जिस तरह आप लोग सरकारी स्विधा लेते हैं और सरकारी स्विधा लेने के आधार काट का जरूरी होता है उसी प्रकार आने वाला समय में हो सकता है कि आपको भैक्सिनेशन लेना पड़ेगा नहीं भैक्सिनेशन लिजिएगा तो आपको सरकारी बल आप जो लोग में बचाण का वाल चाण कि यह यह व्यां पर जा सकता है। सबसस基本 कोगा आप जितने भी यहां पर गादि खूर्द के लोग में बाल चाण क रहाए। और यह पर टीका लीजिये। जिकना इतो टीका ले। इसलिए सबसे आग रहा होगा कि आप अवस्च की काले धनीवाद